समय जा रहा है, समय का घोड़ा दौड़ा जा रहा है, भागा जा रहा है। सुबह होती है, सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। उम्र यूं ही तमाम करने के लिए थोड़ी है, जो है उसके अनुभव के लिए है। तो धर्म का संचय, इसीलिए हमारी संस्कृति का आधार धर्म है। धर्म हमारी भारतीय संस्कृति का आधार है। और हमने अगर धर्म की रक्षा नहीं की तो धर्म भी हमारी रक्षा नहीं करेगा। तो धर्म का पालन, तो धर्म ही हमारी भारतीय संस्कृति का आधार है। सबका अपना एक स्वधर्म है, स्वधर्म है। अग्नि का धर्म है, अग्नि का धर्म है उष्णता, अग्नि में ताप है। जल में शीतलता है। इन पदार्थों का धर्म है। जल को गर्म करेंगे फिर वह अपने धर्म में वापस आ जाएगा, फिर ठंडा हो जाएगा, क्योंकि उसका वह स्वधर्म है और वह अपने स्वधर्म का त्याग नहीं करता। अग्नि को, अग्नि की ज्वाला ऊपर जाती है, ताप है उसमें, वो सदैव ऊपर की ओर जाती है अग्नि। जल से उसको शांत कर सकते हैं, बुझा सकते हैं, उसको झुका नहीं सकते, स्वधर्म है उसका। धर्म हमारी संस्कृति का आधार है। तो धर्म है मानवता के जीवन को कैसे जीना धर्म सिखाता है और दंड भी देता है, अनुशासन भी सिखाता है। धर्म दंड भी है, धर्म अनुशासन भी है, धर्म नियम भी है, धर्म मर्यादा भी है, धर्म विधि भी है, धर्म न्याय भी है। धर्म वह है जो हमें जीवन के प्रति सचेष्ट रखता है, सचेत रखता है, हमें उजाले में रखता है। कब क्या करना क्या नहीं करना इसके प्रति सचेष्ट रखता है, तो उसी को धर्म कहते हैं, जो सदैव हमें जागरूक रखे अपने कर्तव्यों के प्रति, उसी को धर्म कहते हैं। धर्म मतलब सचेष्ट रहना, धर्म मतलब सावधान रहना, धर्म मतलब जागते रहना। क्या कर्तव्य है और क्या कर्तव्य नहीं है, क्या विधि है क्या निषेध है, इस बारे में अपने विचार, चिंतन और अपनी क्रिया को स्पष्ट रखना, यही धर्म है। इसीलिए हमारी भारतीय संस्कृति का आधार ही धर्म है। अत्यंत समृद्ध है हमारे देश की संस्कृति, विश्ववारा संस्कृति, क्योंकि ऋषि चिंतन से परिपूरित है। धर्म की रक्षा नहीं किया तो धर्म भी हमारी रक्षा नहीं करेगा। इसीलिए अध्यात्म में सेवा धर्म प्रधान धर्म कहा गया। स्वधर्म जो है और सबका अपना स्वधर्म है। प्रत्येक श्रेष्ठ शुभ कल्याणकारी कार्य संपादित करने वालों का स्वधर्म है।
लेकिन अभिमान ना हो, मान और सम्मान का भाव ना हो। ऐसा करेंगे तो ऐसा मिलेगा, यह भाव न हो, सहज भाव हो, निस्वार्थ भावना हो, तब ही कल्याणकारी है वह। अध्यात्म में गणित नहीं है कोई गणित, ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा। जहां पर भाव आएगा मान का, सम्मान का, जो संचित पुण्य है वह भी घटने लगेगा। जो कुछ अच्छा भी किया होगा वो घटने लगेगा। जो श्रेष्ठ कर्म भी करते हैं, जो श्रेष्ठ शुभ कर्मों का एक श्रेष्ठ फल प्राप्त होता है, और फिर एक जो चाहना विकसित होने लगती है मान और सम्मान की, तो ये सारे ऐसे संचित श्रेष्ठ कर्मों का फल भी नष्ट होने लगता है मान सम्मान की इच्छा से। सहज भाव होना चाहिए, सेवा भाव होना चाहिए, निस्वार्थ भाव होना चाहिए। निस्वार्थ भाव नहीं है तो जो सेवा है वह कर्म बन जाता है, जो बंधन का कारण होता है। कर्म से बंधन होता है, सेवा से मुक्ति होती है। कर्म से नहीं मुक्ति होती है, कर्म से बंधन होता है, मुक्ति होती है सेवा से। लेकिन सेवा के पीछे भी अगर भावना विशुद्ध नहीं है तब उसका श्रेष्ठतम रूप हमारे सामने प्रकट नहीं होता। तो जहाँ समर्पण भाव है, जहाँ सेवा भाव है, वहाँ ग्रहण करने की कामना नहीं है, वहाँ तो अर्पण की कामना है, वहाँ तो दायित्व बोध है, वहाँ कर्तव्य बोध है मात्र, वहाँ केवल समर्पण है। कुछ परिस्थितियों में ग्रहण करना भी है तो अल्प मात्रा में, ग्रहण कम कर रहा है, समाज, राष्ट्र, विश्व के लिए उपयोगी ज्यादा है।
ग्रहण कम से कम और सप्लाई ज़्यादा से ज़्यादा, डिमांड कम सप्लाई ज़्यादा, लेना कम देना ज़्यादा। इसी को हमारे ऋषियों ने कहा अपरिग्रह। परिग्रह माने खूब इकट्ठा करना, खूब इकट्ठा करके सजा के रखना, खूब इकट्ठा करके भर के रख लेना और दूसरे को बिल्कुल देना नहीं, बात ताला बंद चाबी जेब में रखना। अनावश्यक वस्तुओं को इकट्ठा करने से बचना, अनावश्यक जितना उपयोगी उतना रखना। जो वस्तु उत्पन्न होती है वो सब अपने कारण में जाती है। जो वस्तु उत्पन्न होती है वो अपने कारण में चली जाती है समय से। तो धर्म क्या कहता है, अध्यात्म क्या कहता है? इसीलिए त्याग भाव प्रथम है, सेवा भाव प्रथम है। बिना त्याग भाव के, सेवा भाव के कहीं कोई अध्यात्म नहीं है। जहाँ मैं और मेरा भाव है वहाँ कोई आध्यात्मिक जीवन है ही नहीं। अपनी आवश्यकताओं को देखते हुए अपनी शक्ति का उपयोग श्रेष्ठ कार्यों में करना, कल्याणकारी कार्यों में करना, लोकहित में करना, समाज हित में करना, यही आध्यात्मिक जीवन है। दुखियों के दर्द को समझना, सबकी पीड़ा का अनुभव करना, दुखियों के दुख को कैसे दूर कर सकते हैं ये सोचना, तो यही धर्म है जो हमें समाज से जोड़ता है, जो हमें अपने कर्तव्य से जागरूक रखता है। वृक्ष कबहु नहीं फल बखे, नदी न संचय नीर, परमारथ के कारणे साधुन धरा शरीर। नदियां प्रवाहित हैं, चल रही हैं, और जो प्रवाह है वो तो बह रहा है, और तालाब बन जाएगी नदी तो क्या हो जाएगा, सड़ जाएगा वो।
तो त्याग भाव, सेवा भाव अध्यात्म में प्रथम है। जो कुछ भी प्राप्त है मूल में ईश्वरीय कृपा का ही आधार है और ईश्वर की दी हुई शक्तियों का हमें सार्थक उपयोग करना चाहिए। अपनी वाणी का, अपने विचारों का, अपने धन का, अपने सामर्थ्य का, जो कुछ भी प्राप्त है उसका, जो है उसका उपयोग नहीं करेंगे, चोरी नहीं कर सकते। जो है उसका सार्थक सदुपयोग करना, यही धर्म मार्ग है। सचेष्ट रहना, जीवन के प्रति सचेत रहना, जागरूक रहना, जीवन बोझिल न बन जाए, जीवन आनंददायी बने। धर्म मतलब आनंद, जीवन आनंददायी बन जाए, जीवन आनंद में बीते। धर्म माने आनंद, जीवन आनंद में बीते। कठिनताएं आएंगी, कठिनाइयां आएंगी, आती हैं, हम परेशान भी हो जाते हैं, लेकिन इन कठिनाइयों से, इन समस्याओं से दो चार होते हुए हमारा आनंद कम ना हो, जीवन बोझिल ना बने, बल्कि जीवन आनंददायी बने, प्रसन्नता कम ना हो, उत्साह कम ना हो, उमंग कम ना हो, क्योंकि हमें लक्ष्य की तरफ बढ़ना है, हमें लक्ष्य की तरफ जाना है। हताशा निराशा में नहीं रह सकते हम, तमस में तो नहीं रह सकते। तमस बहुत है, अंधेरा बहुत है, तमस बहुत है, अंधेरा बहुत है, और इस अंधेरे को, इस तमस को जितना दिन है उतनी रात है, जितना समय सृष्टि का है उतना ही समय प्रलय का है, जितना समय सृष्टि का है उतना ही समय प्रलय का है, जितना दिन उतनी रात। क्रम चल रहा है, परिवर्तन चल रहा है।
क्योंकि कोई वस्तु स्थिर नहीं रही है, सब कुछ बदल रहा है। प्रलय में, घोर अंधेरे में, जब सूर्य देव न हो, न चंद्र न पृथ्वी, प्रलय में, घोर अंधेरे में, और कोई सामान्य अंधेरा नहीं प्रलय का। तमस से आच्छादित जो तमस है, अंधेरे से ढका हुआ जो अंधेरा है, ऐसा वैसा कोई अंधेरा थोड़ी है, कोई अमावस की रात थोड़ी है, अमावस की बादलों से भरी अंधेरी रात थोड़ी है। प्रलय में तमस से आच्छादित जो तमस है, अंधेरे से ढका हुआ अंधेरा, बिल्कुल अंधेरा। सृष्टि प्रलय में चली जाती है, क्योंकि जो उत्पन्न हुआ है वह अपने कारण में चला जाता है। शरीर नष्ट हुआ हो जाता है शरीर, क्यों? क्योंकि उत्पन्न हुआ है। जो कुछ भी उत्पन्न होता है वह सब नष्ट हो जाता है। जायते अस्ति विपरिणमते वर्धते अपक्षीयते विनश्यति। जो छह प्रकार की गतियां हैं जो शरीर और संसार के साथ हो रही है। जायते, वस्तु उत्पन्न होती है, शरीर उत्पन्न होता है, इसकी सत्ता होती है, परिवर्तित होता है, यह बढ़ता है, क्षय होने लगता है। विनश्यति, जो वस्तु उत्पन्न होती है वह अपने कारण में चली जाती है। जब उसका बढ़ना परिपूर्ण हो जाता है, जब बढ़ बढ़ के पूरा बढ़ जाता है, तब घटना शुरू हो जाता है। अपक्षीयते, उसका क्षय होने लगता है। शरीर के साथ यही है और संसार के साथ यही है। जब बढ़ना बढ़ बढ़ के पूरा हो गया तो घट घट के घटना शुरू हो जाएगा। जायते अस्ति विपरिणमते वर्धते अपक्षीयते विनश्यति। छह प्रकार की गतियां हैं। बढ़ बढ़ के वर्धते, और जितना बढ़ बढ़ के बढ़ गया अब क्षय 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 होके घट चुका, और जब घटना परिपूर्ण हो गया अब घट नहीं सकता, जितना घटना था वो घट चुका, तब विनश्यति, नष्ट हो गया, अब और नहीं घट सकता वो, तब नष्ट हो गया। क्यों नष्ट हो गया? क्योंकि वह उत्पन्न हुआ था, और जो कुछ भी उत्पन्न होता है, सृष्टि भी उत्पन्न होती है, ये संसार उत्पन्न होता है, प्रलय में चला गया। तो प्रलय में कितना देर है? कोई अमावस की रात है क्या? तमस से आच्छादित तमस है, उस तमस से आच्छादित तमस में भी, उस घनघोर अंधेरे में भी जो परम प्रकाश स्वरूप है, जो था, जो है और जो रहेगा, जो था, जो है और जो रहेगा, वह परमात्मा, वह ईश्वर, वह नियामक अपने अस्तित्व से सदैव विद्यमान रहता है। घनघोर अंधेरे में जब सृष्टि प्रलय में चली जाती।